Hello friends, welcome back my YouTube channel MS Maths, जहां अपलोड करता हूं BSc mathematics and physics related video lecture. So in this video we'll discuss about important question of hydrostatics. Hydrostatics के टॉपिक में बात करने वाले हैं हम, important question on centre of pressure of asymmetric body, यानी कि जो compound area and remaining area जो होता है उस फार्मूले से जो हम क्वेश्चंस करते हैं उनका बेस्ड ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सो, इससे प्रीवियस वीडियोस आपको अगर देखना है तो आप हमारा आई टैब पे क्लिक करें, अदरवाइज लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है या फिर वीडियोस आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है, वहां जाके आप उन सभी वीडियोस को देख सकते हैं। यहाँ पे हम बात करने वाले हैं रिमेनिंग एरिया से जो फार्मूला है वो उस फार्मूला से जो हम कम इसका सीपी फाइंड करते हैं वो कैसे फाइंड करते हैं वो हम यहाँ पे देखने वाले हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल और अच्छा एग्जाम्पल है। बात करते हैं a lamina in shape of a quadrilateral ABCD has side CD in the surface, in the surface जो फ्री सरफेस है वहाँ पे आपकी जो साइड है वो लाइक जो क्वाड्रिलेटरल है ABCD की साइड जो है CD है, ठीक है। And the side AD and BC are vertical, और वो एक दूसरे के AD और BC जो है वो वर्टिकल है और पैरेलल है। And alpha and beta represents the alpha beta like the lengths of that AD and BC. To prove that the CP, इसका जो CP होगा वो ये होगा, ये आपको प्रूव करना है। uh, हिंदी में भी हमने क्वेश्चन यहाँ पे लिख रखा है, ये हिंदी में क्वेश्चन है, ठीक है। अब एक्चुअली है क्या, हम इसको समझ लेते हैं। तो यहाँ पे हम पहले तो सबसे पहले इसका डायग्राम देखते हैं। तो डायग्राम क्या है, तो ये इसका डायग्राम है। देखो जो क्वेश्चन ने बोला है वही हमने यहाँ पे लिया है। एक, एक यहाँ पे हमको क्वाड्रिलेटरल गिवन है, ठीक है। अब ये जो क्वाड्रिलेटरल है इसको, इसके थ्रू हमको यहाँ पे मतलब कोई भी टाइप का क्वाड्रिलेटरल हो सकता है, उसमें कोई कोई भी फिक्स नहीं कैसा हो, बट ये ध्यान रखना है कि सी डी साइड जो है वो कहाँ पे फ्री सरफेस, ये जो है वो क्या है, फ्री सरफेस हो जाएगा, ठीक है। अगर हम इस सरफेस की बात करें, ये सरफेस जो है वो कैसी हो जाएगी, फ्री सरफेस हो जाएगी, इसको हम यहाँ पे फ्री सरफेस कह रहे हैं, ठीक है। ये रो डेंसिटी के वाटर में इमर्स्ड है और एसी जो है वो एसी और बीडी जो लाइन है वो यहाँ पे लाइक पैरेलल लाइन है। तो हमारा जो क्वाड्रिलेटरल का जो एरिया आप देख सकते हैं वो ये वाला एरिया हमको इसका जो है यहाँ पे सेंटर ऑफ प्रेशर हमको यहाँ पे फाइंड करना है, ठीक है। तो ये जो सेंटर ऑफ प्रेशर हमको इसका फाइंड करना है, तो उसके लिए हम यहाँ पे क्या करेंगे, एक्चुअली अगर मैं बात करूँ यहाँ पे, वैसे तो हम इसका सेंटर ऑफ प्रेशर, ये एक सिमेट इस सिमेट्रिक बॉडी हो गया ना, सिमेट्रिक बॉडी नहीं हो तो हम इसका जनरलाइज फॉर्म में इसका फाइंड नहीं कर सकते। तो क्या करते हैं, हम यहाँ पे कोशिश करते हैं कि इसको इस टाइप से डिवाइड कर दें कि हम उसका सेंटर ऑफ प्रेशर फाइंड कर दें। तो अगर मैं इस टाइप से इसको डिवाइड करता हूँ तो आप देख सकते हैं एक हमारे पास में यहाँ पे स्क्वायर मिल जाएगा, पर वो भी जरूरी नहीं है, स्क्वायर हो रेक्टेंगल मिल, रेक्टेंगल मिल जाएगा, एंड एक हमको ट्राइंगल मिलेगा। बट ये ट्राइंगल कंप्लीटली इमर्स्ड है, तो ऐसा हमारे पास में कोई रूल नहीं है कि हम इसका सीपी फाइंड कर सकते हैं, ठीक है। और इसका तो चलो हम कर सकते हैं, ये सीडी है, यहाँ से हम इसकी, इसकी जो लेंथ है वो यहाँ पे हमको बीटा अल्फा दे रखी है, बट हम यहाँ पे मतलब ऑल एंड ओवर हम कह सकते हैं कि इसका हम सीपी ऐसे फाइंड नहीं कर सकते। तो हम यहाँ पे जुगाड़ लगाते हैं। तो जो हमारा फार्मूला होता है वो क्या होता है, फार्मूला एक्चुअली क्या होता है, एक्चुअली जो फार्मूला होता है वो होता है रिमेनिंग एरिया का, ठीक है। रिमेनिंग एरिया कैसे, अगर हम क्या करते हैं इस ए बी साइड को, इस ए बी साइड को I think ए बी है ना, ए ए डी कह रहा है ना, हाँ ठीक है, ये ए बी ऐसे होगा, एक सेकेंड, ये ए बी जो होगा ना, वेट एक सेकेंड, ये है ना ए यहाँ पे होगा और बी यहाँ पे होगा, क्योंकि ए डी और बी सी पैरेलल कर रहा है, ठीक है चलो। तो अब हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, ये जो ए बी जो है इसको क्या कर रहे हैं, यहाँ ई पॉइंट तक आगे बढ़ाया हमने, तो हमको यहाँ पे दो ट्राइंगल मिल रहे हैं, ठीक है। अब आप देख सकते हैं दो ट्राइंगल कौन कौन से मिल रहे हैं। एक जो ट्राइंगल हमको मिल रहा है वो ये पूरा ये पूरा बड़ा वाला ट्राइंगल मिल रहा है, जिसका बेस भी कहाँ पे है, फ्री सरफेस पे, जिसका बेस भी कहाँ पे आप देख सकते हैं, जिसका बेस भी यहाँ पे फ्री सरफेस पे। और एक जो दूसरा ट्रायंगल आपको मिल रहा है वो ये वाला ट्रायंगल मिल रहा है, इसका बेस भी कहाँ पे, फ्री सरफेस पे। तो हम ऐसे ट्रायंगल्स का सीपी बिल्कुल इजीली फाइंड कर सकते हैं जिनका बेस जो होता है वो फ्री सरफेस पे होता है, ठीक है। तो उसी लाइक कॉन्सेप्ट का यूज करते हैं हम इसको सिंप्लीफाई करेंगे। तो हमने यहाँ पे लिख रखा है कि let A B C D a quadrilateral is immersed in the fluid, C D side is on free surface and यहाँ पे ए डी और बी डी जो है उनकी लेंथ यहाँ पे ये बीटा गिवन है आपको और ये अल्फा है, ठीक है। अब यहाँ पे कह रहा है on increasing the side A B toward E, A B B A side जो है वो ई की तरफ हमने उसको इंक्रीज किया तो विल गेट टू ट्राइंगल, ठीक है, whose base are on the like free surface, ठीक है। तो फ्री सरफेस है तो ऐसे ऐसे लाइक uh, जो वो जो भी बॉडीज होती हैं, जो भी हमारे पास में लेमिनाज होता है, उनका हम यहाँ पे बिल्कुल इजीली सीपी फाइंड कर लेंगे, फिर उसको लेस कर लेंगे, बड़ा वाला ट्रायंगल का निकालेंगे, फिर इसका निकालेंगे और इसको लेस कर लेंगे, तो हमारे पास में इसका सीपी बिल्कुल इजीली आ जाएगा। इसका फार्मूला क्या होता है सबसे पहले उसके बारे में बात करते हैं। तो इसके फार्मूले के बारे में हमने हमारे प्रीवियस वीडियो में डिस्कस भी किया है। उसका जो फार्मूला होता है that is the V Y one bar, यानी कि वाई वन बार मतलब इसका सीपी वाई वन बार है, ठीक है। V Y one bar is equal to ये होता है टी वी वाई बार, यानी कि जो पूरा कंप्लीट जो बॉडी है उसका माइनस क्या करना आपको T two Y two bar upon ये हो जाएगा T minus T two find. ये आपको ये इसका फार्मूला होता है। अब ये कंप्लीटली हम यहाँ पे पूरा देखेंगे और आपको जो प्रूफ करने को बोला है वो प्रूफ करना है, यानी कि आप देख सकते हैं ये एक्चुअल में आपको क्या दे रहा है यहाँ पे, ये जो यहाँ पे अगर हम ये फाइंड करने क्या बोल रहा है वाई वन, आपको यहाँ पे वाई वन बार आपको पूछ रहा है, ठीक है। तो ये हमको यहाँ पे निकालना है। तो उससे पहले हम क्या करते हैं, कंसिडर करते हैं यहाँ पे कि ये जो साइड है इस साइड को हमने यहाँ पे कंसिडर किया, भाई डी से ये जो है वो एक्स डिस्टेंस पे है, ठीक है, ये जो है वो एक्स डिस्टेंस पे है और हमको यहाँ पे हाँ, ये एक्स डिस्टेंस हो गया, इसको हम यहाँ पे ए डिस्टेंस ले लेते हैं। क्वाड्रिलेटरल की जो साइड है सी डी साइड है, इसको हमने यहाँ पे ए कंसिडर कर लिया है, ठीक है। हालाँकि इसकी जरूरत नहीं पड़ेगी पर फिर भी हमने इसको कंसिडर कर लिया। अब देखो यहाँ पे अगर हम बात करें, सबसे पहले हमको क्या करना, हमको आप यहाँ पे जो ट्राइंगल देख रहे हैं उन ट्राइंगल की बात करते हैं। तो ये ट्राइंगल आपको इस टाइप से दिख रहा होगा। अब इस ट्राइंगल में यहाँ पे ई पॉइंट है, यहाँ पे सी पॉइंट है और यहाँ पे बी पॉइंट है, ठीक है, और ये यहाँ पे ए पॉइंट है और यहाँ पे डी पॉइंट है। ये जो दोनों ट्राइंगल्स आप देख रहे हैं, यानी कि एक मैं बात करता हूँ इस वाले ट्राइंगल की, ठीक है, एक ये स्मॉल ट्राइंगल है और एक पूरा कंप्लीट बड़ा वाला ट्राइंगल हो जाएगा। तो इन ट्राइंगल में देख सकते हैं दोनों ट्राइंगल एक दूसरे के सिमिलर है, ठीक है। तो हमने यहाँ से क्या कंसिडर किया, let D E is equals to X, यानी कि ये वाली जो साइड है इसको हमने यहाँ पे एक्स कंसिडर कर लिया, ठीक है। अब यहाँ पे हमने क्या किया कि जो ट्राइंगल बी सी ई जो है वो सिमिलर ट्राइंगल है ए डी ई का, तो जब सिमिलर ट्रायंगल होता है तो उनके साइड्स का रेशियो जो होता है वो इक्वल होता है। तो अगर मैं इसकी साइड की बात करता हूँ तो यहाँ से ये इसकी ये वाली साइड और इसकी पूरी ये वाली साइड, यानी कि अगर हम कह सकते हैं परपेंडिकुलर, एक टाइप से कह सकते हैं परपेंडिकुलर का लाइक रेशियो हो जाएगा, तो ये हो जाएगा डी ई अपॉन ये हो जाएगा ई सी, ठीक है, डी ई, या फिर हम पहले बड़े वाले ट्रायंगल की बात कर लेते हैं, तो पहले हम बड़ा वाला ट्रायंगल ले लेते हैं, तो वो क्या हो जाएगा सी ई अपॉन डी ई हो जाएगा, ठीक है, सी ई और उसके रेशियो में क्या आ जाएगा डी ई आ जाएगा। एंड देन बात करते हैं यहाँ से बी सी, ठीक है, ये बी सी इसका ये बेस हो जाएगा और इसका ये बेस हो जाएगा, इसकी वैल्यूज हमारे पास में है, ये अल्फा है, ये अल्फा और ये बीटा है। एक्चुअली हमको क्या करना है, एक्स का वैल्यू निकालना है ना in terms of known values. हमारे पास में अल्फा बीटा गिवन है बट एक्स तो गिवन नहीं है ना, तो हम उसको यहाँ पे एक्चुअली एक्स का वैल्यू हम यहाँ से फाइंड करना चाहते हैं, ठीक है, या फिर हम एक ऐसा रिलेशन लाना चाहते हैं जिससे हमारा काम ईजी हो जाए, ठीक है। तो यहाँ से क्या हो जाएगा, ये बी सी अपॉन ये हो जाएगा ए डी, ठीक है, बी सी अपॉन ए डी हो जाएगा। तो यहाँ पे हम जो वैल्यूज हैं उसको पुट कर देते हैं, तो सी ई जो है वो हमको फाइंड करना है, हमको नहीं पता उसको वैसे लाइक सी ई को हम हमने यहाँ पे आई थिंक ए लेट किया, ए हमने इसको लेट किया, चलो सी ई को हमने सी ई रखने दिया है, ठीक है। अब बात, अब बात करते हैं यहाँ पे C E is equals to ये जो वैल्यू है ये एक्स है, ओके। अब बात करते हैं यहाँ पे जो बी सी है, बी सी हमको कितना गिवन है, यहाँ पे बीटा गिवन है और ये हमारे पास में अल्फा है, ठीक है। अब हमको क्या करना है, इसका वैल्यू यहाँ पे फाइंड करना है। तो अब देखो जब हमारे पास में इस टाइप का एक रिलेशन मिल जाए, यानी कि एक्स हमारा जो है वो अननोन वैल्यू है और हमको यहाँ पे एक ऐसा रिलेशन मिल गया, तो यहाँ से हम सी ई फाइंड कर सकते हैं और वो क्या है, बीटा एक्स अपॉन अल्फा हो जाएगा, ओके। अब क्या करना है, यहाँ से अगर हम बात करें, यहाँ पे आपके पास में लाइक एक ये रिलेशन आ गया, तो हम क्या करते हैं पूरी बॉडी का, यानी कि जो बड़ा जो बड़ा वाला ट्रायंगल है उसका हम यहाँ पे सीपी फाइंड करते हैं। तो वो कैसे फाइंड करते हैं, नाउ अब बात करते हैं होल प्रेशर, ठीक है, हम बात करते हैं होल प्रेशर के बारे में। तो होल प्रेशर जो होगा इसका, होल प्रेशर की अगर हम यहाँ पे बात करें, whole pressure of triangle B C E, यानी कि जो बड़ा वाला ट्रायंगल है उसका हमको यहाँ पे प्रेशर फाइंड। एक्चुअली अगर प्रेशर की बात करें तो इस पे लगने वाला प्रेशर टी हमने कंसिडर किया है, तो टी जो होता है वो rho G S and Z bar होता है, यानी कि जो उसका सेंटर ऑफ ग्रेविटी वाला जो सेंटर ऑफ ग्रेविटी जो होता है वहां तक ये होता है। अब यहाँ पे एक समझने वाली बात यह है कि जब भी हमारे पास में ये फ्री सरफेस है और ये कोई भी ट्रायंगल होता है, मान लो कोई भी ट्रायंगल है ये, तो जिसका बेस फ्री सरफेस पे होता है उसका जो जेड बार होता है, यानी कि सेंटर ऑफ ग्रेविटी जो होता है, यानी कि जिसकी हाइट एच है, हाइट जिसकी एच है और उसका जो सेंटर ऑफ ग्रेविटी जो होता है वो एच बाई थ्री होता है। ये आपको हमेशा के लिए ध्यान रखना है, ठीक है। अब ये एक जनरलाइज्ड फार्मूला है, तो T is equals to rho G S Z bar हो जाएगा। अब एस जो है वो इसका क्या है, सरफेस एरिया है, तो ट्राइंगल का सरफेस एरिया क्या हो जाएगा, रो डेंसिटी हो जाएगा, जी ग्रेविटी हो जाएगा, और सरफेस एरिया क्या हो जाएगा, one by two base into height. तो अगर मैं बात करता हूं इसके बेस की, तो बेस क्या हो जाएगा, सीई हो जाएगा, और हाइट कितना हो जाएगा, बीटा हो जाएगा, क्योंकि हम बड़े वाले ट्रायंगल की बात कर रहे हैं, ठीक है, हाइट इसकी बीटा हो जाएगी। तो ये क्या हो जाएगा, C E into C E into beta.
और यहाँ पे जेड बार जो है वो क्या हो जाएगा, एच अपॉन थ्री हो जाएगा। एक्चुअली हमने यहाँ पे एच नहीं लिया है, हमने यहाँ पे जो इसका वैल्यू फाइंड किया है, एक्चुअली जो इसका वैल्यू आएगा वो बीटा आएगा भाई, हाइट तो बीटा ही होगी ना उसकी, तो हाइट यहाँ पे बीटा आ जाएगी, तो बीटा बाई थ्री हो जाएगा यहाँ पे इसका वैल्यू। तो ये जो टी है हमारे पास में, टी इज इक्वल्स टू क्या आ गया, रो जी, अगर हम इसको थोड़ा सा सही ढंग से लिखें तो ये हो जाएगा वन बाई सिक्स रो जी और ये हो जाएगा सी ई एंड ये बीटा स्क्वायर हो जाएगा। ओके, अब हमारे पास में यहाँ पे सी ई का वैल्यू हमारे पास में पड़ा है in the equation number one. So क्या करेंगे यहाँ पे हम लिखेंगे फ्रॉम इक्वेशन नंबर वन। तो इक्वेशन नंबर वन से हम इसमें वैल्यू पुट करेंगे तो T is equals to one by six ये हो जाएगा रो जी और यहाँ पे वैल्यू पुट करेंगे बीटा एक्स अपॉन अल्फा और ये आ जाएगा बीटा स्क्वायर। सो हमारे पास में जो यहाँ पे वैल्यू आ रही है वो वन बाई सिक्स आ रहा है, ये हो जाएगा rho g beta cube x upon ये हो जाएगा अल्फा। तो इस टाइप से हम क्या कर सकते हैं, इसका वैल्यू फाइंड कर सकते हैं। This is equation number two. तो ये जो है हमारे पास में पूरे जो ट्रायंगल था उसका हमारे पास में प्रेशर आ गया है। एक्चुअली हमारा फार्मूला ये है, हमको फाइंड क्या करना है, देखो वाई बार हमको पता है इसके लिए, टी हमको पता है, टी हमने फाइंड कर दिया। अब बात करते हैं टी टू के बारे में, यानी कि जो स्मॉल वाला जो ट्रायंगल है उसका जो प्रेशर है वो फाइंड करना। नाउ हम बात करते हैं pressure on, pressure on triangle D A E, I think D A E triangle, हाँ डी ए ई ट्रायंगल है, ठीक है। तो pressure on triangle D A E, तो डी ए ई ट्रायंगल पर अगर हम प्रेशर फाइंड करना चाहते हैं तो यहाँ पे वही सेम फार्मूला हम यहाँ पे यूज करेंगे, बट उसका हम उसके प्रेशर को हम टी टू कहेंगे। तो ये क्या हो जाएगा, rho G S Z bar, ठीक है। अब यहाँ पे भी वही जेड बार यूज हो जाएगा, तो यहाँ पे अल्फा अपॉन थ्री हो जाएगा, ठीक है। तो ये चीज ध्यान रखना क्योंकि उसकी हाइट बीटा थी, इसकी हाइट अल्फा है, तो ये हो जाएगा टी टू, यहाँ पे आ जाएगा रो, ठीक है, ये हो जाएगा रो जी, सरफेस एरिया क्या होता है वन बाई टू, उसका जो बेस है वो डी ई हो जाएगा, ठीक है। इसका जो बेस है आप देख सकते हैं यहाँ पे, ये इसका बेस है, बेस एक्स है, एक्स को हमने डी ई लेट कर रहा है। आप यहाँ पे एक्स भी लिख सकते हैं, अगर हम यहाँ पे एक्स लिखेंगे तो अच्छा रहेगा, हम यहाँ पे एक्स लिख देते हैं। तो इसका हमने एक्स यहाँ पे कंसिडर कर रखा, साथ में ये अल्फा हो जाएगा और ये अल्फा, ठीक है, यहाँ पे अल्फा आ जाएगा। ओके, अब क्या हो जाएगा यहाँ पे अल्फा अपॉन थ्री इसका क्या हो जाएगा, सेंटर ऑफ ग्रेविटी हो जाएगा, यानी कि जेड बार हो जाएगा। तो ये हो जाएगा T two is equals to, यहाँ से इसको थोड़ा इज्जत से लिख देंगे तो ये हो जाएगा one by six rho g और ये हो जाएगा x alpha square. So this is equation number three. तो हमारे पास में ये टी वन, टी और टी टू का वैल्यू हमको गिवन है, मतलब मिल गया हमारे को। फार्मूला क्या होता है, हम फार्मूला हमने आपको स्टार्टिंग में बता दिया। फार्मूला जो होता है वो हमको यहाँ पे वाई वन बार फाइंड करना है, तो ये हो जाएगा T Y bar minus T two Y two bar upon ये हो जाएगा टी माइनस टी टू। तो हमारे पास में टी और टी टू तो मिल गए। अब हमको क्या करना, वाई बार और वाई टू बार हमको पता होना चाहिए। देखो वाई बार जो है हम बात करते हैं वाई बार के बारे में। तो वाई बार एक ऐसे ट्रायंगल का सीपी है जिसका बेस जो है वो फ्री सरफेस पे। तो ध्यान रखें, depth of, this is the depth of CP यानी कि centre of centre of pressure from the free surface, ठीक है। फ्री सरफेस से सेंटर ऑफ प्रेशर का डेप्थ है ऑफ ट्राइंगल, ऑफ ट्राइंगल। हम यहाँ पे किस, हम यहाँ पे अगर ट्राइंगल की बात करते हैं ऑफ ट्राइंगल, तो जो ट्राइंगल है हमारे पास में that is the triangle B C E. तो बी सी ई ट्राइंगल जो है उसका ये सीपी है। तो ये, ये ध्यान रखो, जब भी हमारे पास में ऐसा कोई ट्राइंगल होता है जिसका बेस ये होता है और उसकी हाइट एच होती है, तो उसका जो सीपी होता है वो एच बाई टू होता है। तो वाई बार जो होगा वो कितना हो जाएगा, बीटा अपॉन टू हो जाएगा, बिकॉज ये बड़ा वाला जो ट्रायंगल है उसकी हाइट, उसकी हाइट बीटा है तो बीटा बाई टू हो जाएगा। सिमिलरली अगर हम बात करें वाई टू बार के लिए, तो that is the depth of CP from, depth of CP from free surface, ठीक है। फ्री सरफेस से इसकी जो डेप्थ होगी ऑफ ट्राइंगल ए डी ई, तो ए डी ई ट्राइंगल के लिए कितना हो जाएगा, अल्फा बाई टू हो जाएगा। Now we have all this value, now will put the value in this formula, so will get, हम यहाँ से y बार का वैल्यू फाइंड कर सकते हैं। हमको ये फाइंड, ये प्रूफ करना था, तो t का जो वैल्यू है वो आपको यहाँ पे मिल रहा है, आई थिंक टी जो है वो one by six rho beta cube x मिल रहा है, ठीक है। तो इसका वैल्यू हम यहाँ पे पुट कर देंगे, तो ये क्या हो जाएगा, one by six rho g beta cube x upon alpha हो जाएगा, ठीक है। अब जो टी है उसका वैल्यू यहाँ से आपको देख सकते हैं, ठीक है। अगर हम बात करें टी का वैल्यू, टी टू का वैल्यू है, इसके साथ में वाई मल्टीप्लाई करेंगे, वाई बार मल्टीप्लाई करेंगे, तो वाई बार जो है वो कितना है यहाँ पे, बीटा अपॉन टू है, ठीक है। फिर इसमें से लेस करना है टी टू, टी टू जो है वो आप देख सकते हैं one by six rho g x alpha square हो जाएगा। एंड इसके साथ में हम वाई को मल्टीप्लाई, इसमें से वाई टू को मल्टीप्लाई करेंगे तो ये अल्फा अपॉन टू है, ठीक है। ये क्या हो जाएगा, अल्फा अपॉन टू हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, इसमें डिवाइड करेंगे, ठीक। अब हमको क्या करना है, इसमें डिवाइड करना है टी माइनस टी टू। तो टी यहाँ पे कितना ये है, तो ये हो जाएगा one by six rho g beta cube x upon alpha minus T two, ये हो जाएगा one by six rho g x alpha square. अब आपको इसको सिंप्लीफाई करना है और जो प्रूफ करना है वो आपको यहाँ से मिल जाएगा। तो ये हो जाएगा वाई बार, ठीक है। तो यहाँ से हम क्या करते हैं, रो जी रो जी जो है सब में से आके कॉमन हो जाएगा। तो एक तो क्या हो रहा है, देखो रो जी सब में से कॉमन आ रहा है। दूसरा यहाँ पे बात करते हैं वन बाई सिक्स जो है वो भी हम यहाँ पे कॉमन ले सकते हैं ना, वन बाई सिक्स को rho into one by six जो है वो सब में से कॉमन आ रहा है। तो अंदर क्या हो जाएगा यहाँ पे, अगर हम इनको मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये बन जाएगा beta power four, beta power four upon ये हो जाएगा अल्फा इंटू एक्स हो जाएगा, beta power four into x. अच्छा एक्स भी कॉमन आ रहा है ना सब में, तो हम यहाँ पे एक्स को भी बाहर ले लेंगे। तो beta power four upon two alpha, ठीक है, ये टू अल्फा हो जाएगा माइनस, यहाँ से आप देख सकते हैं यहाँ पे आपका कॉमन आ जाएगा अल्फा क्यूब अपॉन टू, ठीक है, और नीचे जो है यहाँ पे वन बाई, यहाँ पे वन बाई सिक्स कॉमन आ जाएगा, रो जी कॉमन आ जाएगा, एक्स भी कॉमन आ जाएगा, मतलब अल्टीमेटली ये पूरा टर्म यहाँ से कैंसिल हो रहा है और ये आपको यहाँ पे, यहाँ पे जो मिलेगा that is the beta cube upon alpha minus alpha square यहाँ पे आपके पास में रिमेनिंग रहेगा। तो अब आप देख लो यहाँ से ऊपर से अगर मैं वन बाई टू को बाहर निकालता हूँ तो ये बनेगा beta power four upon alpha minus alpha cube, ठीक है, माइनस अल्फा क्यूब हो जाएगा और यहाँ पे रिमेनिंग रहेगा beta cube upon alpha minus alpha square. अब अल्फा का यहाँ पे क्या कर लेंगे हम, एलसीएम ले लेंगे। तो अल्फा का एलसीएम लेने पे आप देख सकते हैं, इसको सिंप्लीफाई अगर हम यहाँ से करते हैं तो सिंप्लीफाई कर लेंगे तो वाई वन बार आपको यहाँ से क्या मिलेगा, वन बाई टू हो जाएगा और यहाँ से मैं अल्फा का एलसीएम ले लूंगा तो ये हो जाएगा beta power four minus alpha power four upon नीचे जो है वो ये क्या हो जाएगा बीटा, अच्छा ये अल्फा अल्फा जो है वो एलसीएम आके कट हो जाएगा और ये हो जाएगा यहाँ पे beta cube minus alpha cube हो जाएगा। तो ये आपके पास में एक्सप्रेशन है। अब आपको क्या करना है, जो प्रूफ करना है उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, इसको ओपन कर लेंगे। तो हम यहाँ से अगर इसको ओपन करते हैं यहाँ से तो ये क्या बनेगा, beta square alpha square and beta square plus alpha square. Actually अगर मैं बात करूं x square minus y square जो होता है ना वो होता है x plus y and x minus y. अब ये एक्स पावर फोर है, यानी कि अगर मैं इसको ऐसे लिखूं बीटा स्क्वायर का स्क्वायर माइनस अल्फा स्क्वायर का स्क्वायर, तो हम उसको इस टाइप से क्या कर देंगे, एक्सप्रेस कर देंगे, ठीक है। अपॉन में क्या आ जाएगा अगर हम बात, अच्छा एक कार एक काम और कर सकते हैं, इसी को हम एक बार और कर सकते हैं ना भैया, हम इसको ऐसे लिख सकते हैं beta minus alpha beta plus alpha beta square plus alpha square. हम इसको मतलब जो यहाँ पे beta square minus alpha square है उसमें एक बार और मैंने आइडेंटिटी को अप्लाई कर दिया। एंड then नीचे जो है इसका फॉर्मूला होता है हमारे पास में, that is the B A minus B and ये क्या होता है A square plus A B plus B square, ठीक है। ये A cube minus B cube का फार्मूला होता है, तो यहाँ से ये टर्म ये टर्म कैंसिल होगा और हमको जो है वो यहाँ पे इसका एक्सप्रेशन मिल जाएगा, that is the y one bar is equals to one by two beta plus alpha and beta square plus alpha square upon ये हो जाएगा beta square plus beta alpha plus alpha square. तो ये पूरा जो टर्म था हमको यहाँ पे यहाँ फाइंड करना था और यही जो है वो इसका क्या हो जाएगा, सीपी हो जाएगा। I hope आपको अपने यहाँ पे पूरा जो टर्म है, जो लाइक जो पूरा क्वेश्चन है वो अच्छे से क्लियर हो गया होगा। तो ये टर्म हमको यहाँ पे प्रूफ करना था, तो ये हमने यहाँ पे प्रूफ कर दिया। सो I hope पूरा क्वेश्चन जो है आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा। अगर आपने पूरा वीडियो देखा है और आपको समझ में आया तो हमको कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं आपको वीडियो कैसा लगा। इसी टाइप के फॉर मोर वीडियोज के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you, bye bye.